Hello children, today I am going to start lesson number one. What is democracy? Why is democracy of class 9 subject political science. Children, हम लोग अभी भी लेसन वन को ही पढ़ रहे हैं और आज इस लेसन का ये लास्ट टॉपिक है ब्रॉडर मीनिंग्स ऑफ डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र का बृहत अर्थ। तो हम लोग इस पे आज डिस्कशन करेंगे। In this chapter, we have considered the meaning of democracy in a limited and uh, descriptive sense. Okay, तो इस अध्याय में हमने लोकतंत्र की एक सीमित और विवरणात्मक शैली में चर्चा की। We have understood democracy as a form of government. हमने शासन के एक स्वरूप के तौर पर लोकतंत्र को समझा। हम लोगों ने जाना कि लोकतंत्र सरकार का कैसा रूप है, इसके बारे में हम लोग समझे। This way of defining democracy helps us to identify a clear set of minimal features that a democracy must have. तो लोकतंत्र की इस प्रकार की व्याख्या हमें उन न्यूनतम विशेषताओं या गुणों की पहचान कराती है जो लोकतंत्र की ज़रूरत है। Okay, the most common form that democracy takes in our times in is that of a representative democracy. तो हमारे समय में लोकतंत्र का सबसे आम रूप है प्रतिनिधित्व वाला लोकतंत्र। You have you have already read about this in the previous classes. आप लोग इसके बारे में पहले से ही पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं। In the countries we call democracy all the people do not rule. तो उस देश में जहाँ की हम लोग जिसको डेमोक्रेसी बोलेंगे, यानी हम लोग ये कह सकते हैं कि हम जिन देशों में लोकतंत्र होने की बात करते हैं वहाँ सभी लोग शासन नहीं चलाते। तो यहाँ पे यही समझाया गया कि all the people do not rule, यानी सभी लोग शासन नहीं चलाते। A majority is allowed to take decisions on behalf of all the people. तो सभी लोगों के तरफ से बहुमत को फैसले लेने का अधिकार होता है और यह जो बहुमत है वह बहुमत भी स्वयं शासन नहीं चलाता है ना। Even the majority does not rule directly. यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि प्रत्यक्ष रूप से मेजोरिटी जो होता है, बहुमत जो होता है, वो स्वयं शासन नहीं चलाता। The majority of people Rule through their elected representatives. तो वो कैसे चलाते हैं? तो बहुमत का शासन भी चुने हुए प्रतिनिधियों के माध्यम से होता है। दिस बिकम नेसेसरी बिकॉज यह ज़रूरी हो जाता है क्योंकि, क्यों ज़रूरी हो जाता है तो हम लोग पढ़ते हैं इसके बारे में। Modern democracies involve such a large number of people that it is physically impossible for them to sit together and take a collective decision. तो आधुनिक लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में इतने अधिक लोग होते हैं कि हर, यानी हर बात के लिए सबके साथ, सबको साथ में सामूहिक फैसला कर पाना संभव नहीं हो पाता, यानी सब एक साथ एकजुट होकर के सामूहिक फैसला नहीं कर पाते। Even if they Even if they could, the citizen does not have the time, the desire or the skills to take part in all the decision. अगर यह स्वयं, अगर यह संभव हो तब भी हर एक नागरिक के पास हर फैसले में भाग लेने का समय, इच्छा, योग्यता और कौशल नहीं होता। This gives us a clear but minimal understanding of democracy. इसमें हमें लोकतंत्र के लोकतंत्र की स्पष्ट लेकिन न्यून न्यूनतम जरूरी समझ, यानी उसकी ज़रूरी समझ मिलती है। This clarity helps us to, uh, us to distinguish democracies from non-democracies. इस अस्पष्टता से हमें लोकतांत्रिक और अलोकतांत्रिक सरकारों में अंतर करने में मदद मिलती है। But it does not allow us to distinguish between a democracy and a good democracy. तो लेकिन इससे हमें एक सामान्य लोकतंत्र और एक अच्छे लोकतंत्र के बीच अंतर करने की क्षमता नहीं, यानी नहीं मिल जाती। It does not allow us to see the operation of democracy beyond government. तो हम लोग यहाँ पे यह कह सकते हैं कि इससे हम लोकतंत्र को सरकार से परे जाकर नहीं समझ सकते, है ना। For this we need to turn to broader meaning of democracy. इसके लिए हमें लोकतंत्र के बृहत अर्थ को समझना होगा, वह हमारे लिए ज़रूरी होगा, हम उस लोकतंत्र के बृहत अर्थ को समझें। Sometimes we use democracy for organizations other than the government. तो कई बार हम लोकतंत्र का प्रयोग सरकार से अलग संगठनों के लिए करते हैं, है ना। जस्ट रीड दिस स्टेटमेंट्स. इन कथनों पर जरा हम लोग गौर करते हैं।
We are we are a very democratic family. हम लोग हम लोगों का परिवार काफ़ी लोकतांत्रिक है, हम लोग लोकतांत्रिक परिवार के हैं। Whenever a decision has to be taken we all sit down and arrive at a consensus. तो जब भी फैसला करना होता है तो हम सभी साथ बैठकर आपसी सहमति से फैसले लेते हैं, है ना। My opinion matters as much as my father's. फैसले में मेरे विचारों का भी उतना ही महत्व होता है जितना मेरे पिताजी का। Okay. I don't like teachers who do not allow students to speak and ask questions in the class. मुझे वे शिक्षक नापसंद हैं, वे शिक-, मुझे वे शिक्षक पसंद नहीं हैं जो कक्षा में छात्रों को बोलने और सवाल पूछने की इजाज़त नहीं देते। I would like to have teachers with democratic temperament. तो मैं तो ऐसे शिक्षक पसंद करूँगी जो लोकतांत्रिक मानसिकता का हो। Okay. One leader and his family members decide everything in this party. एक नेता और उसके परिवार के लोग इस पार्टी के सारे फैसले करते हैं। How can they talk of democracy, है ना। वे क्या लोकतंत्र की बात करेंगे? वे किस तरह से, वे कैसे लोकतंत्र की बात करेंगे? These ways of using the word democracy go back to its basic sense of a method of uh, talking decisions. लोकतंत्र शब्द का इस तरह का प्रयोग फैसले लेने के उसके बुनियादी तरीके को उजागर करता है। A democratic decision involves consultation with and uh, consent of all those who are affected by that decision. तो लोकतांत्रिक फैसले का मतलब होता है उस फैसले से प्रभावित होने वाले सभी लोगों के साथ विचार विमर्श करने और उनकी स्वीकृति से फैसला लेना, है ना। Those who are not powerful have the same says in talking the decision as those who are powerful. यानी जो बहुत शक्तिशाली ना हो उसका भी किसी फैसले में उतना ही महत्व होना होगा जितना किसी बहुत शक्तिशाली का। This can apply to a government or a family or any other organization. यह बात सरकार या परिवार पर भी लागू होती और किसी अन्य संगठन पर भी। Thus democracy is also a principle that can be applied to any sphere of life. इस प्रकार लोकतंत्र एक ऐसा सिद्धांत है जिसका प्रयोग जीवन के किसी भी क्षेत्र में हो सकता है।
Sometimes we use the word democracy not to uh, describe any existing government uh, but to set up an ideal standard that all democra- uh, democracies must aim to become. तो कई बार हम लोकतंत्र शब्द का प्रयोग किसी मौजूदा सरकार के लिए नहीं करके कुछ आदर्शों के लिए करते हैं। इन्हें पाने का प्रयास सभी लोकतांत्रिक शासनों को जरूर करना चाहिए, है ना।